हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं Advocate Sunny Sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं फिर से interim maintenance पर ही बात करने वाला हूं। दोस्तों काफ़ी लंबी छुट्टियों के बाद कल कोर्ट खुली थी और आज से हमारा काम स्टार्ट हुआ है कोर्ट में। तो कोर्ट में आज कुछ मामले लगे हुए हैं जिनमें से एक मामला interim maintenance का ही है जिस पर आज आर्ग्यूमेंट होना है। और कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था कि interim maintenance पर आपका आर्ग्यूमेंट कैसे होना चाहिए। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है उन लोगों के लिए इस वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पर मैं उसे दे दूंगा, वहां से उसके लिंक पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो उस वीडियो में मैंने बताया था कि जब आप आर्ग्यूमेंट करते हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान में रखना है और आपके आर्ग्यूमेंट करने का लहजा क्या होना चाहिए। आपका लहजा आपकी प्रेजेंटेशन ही डिसाइड करती है कि आपके जो आर्ग्यूमेंट है उसको कितना बल मिलेगा और उससे कोर्ट कितना कन्विंस होगी। कुल मिला के क्या है, देखिए कोर्ट में जज साहब बैठे हैं, जज साहब को मेनली एविडेंस पे काम करना है और जो भी एविडेंस आपके पास है उस एविडेंस के लिए आप कोर्ट को कैसे कन्विंस करते हैं ये पूरी तरह से आपके ऊपर है। अगर आप कोर्ट को कन्विंस करने में कामयाब रहते हैं फैसला आपके पक्ष में होगा, कोर्ट आपसे कन्विंस नहीं होती तो फिर फैसला आपके पक्ष में नहीं होगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि खाली बोलने से कन्विंस हो जाएगी, आपके पास कुछ चीजें भी होनी चाहिए, कुछ प्रूफ भी होने चाहिए। और ऐसा भी नहीं है कि खाली प्रूफ देने से कन्विंस हो जाएगी, प्रूफ देने के साथ साथ उन चीजों की एक्सप्लेनेशन, प्रेजेंटेशन आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए कि जो चीजें आपने दी हैं वो किस तरह से इस मामले को अफेक्ट करती हैं। तो दोस्तों दोनों ही चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके पास एविडेंस भी होने चाहिए और उस एविडेंस पे जो आर्ग्यूमेंट है वो भी अप टू द मार्क होने चाहिए, तभी आपको सफलता मिलती है। अब दोस्तों interim maintenance के मामले में जो मेन प्रश्न होता है वो ये होता है कि सर हम अपना maintenance कम कैसे करवाएं। कहने का मतलब देखिए कहीं ना कहीं आदमी एक चीज भी एडमिट कर लेता है कि चलो यार मेरे को maintenance देना है, शादी तो मैंने करी है, मैं दे दूंगा। लेकिन एक समस्या होती है कि उसे लगता है यार मुझे अनरीजनेबल ना देना पड़ जाए, अब मेरी अर्निंग तो है बहुत कम और मेरा maintenance लग गया बहुत ज़्यादा, तो उसके बाद मैं अपना और अपने परिवार का गुजारा कैसे चलाऊंगा, या अगर कुछ और समस्याएं घर पे हैं और कोई जिम्मेदारियां सर पे हैं तो उन चीज़ों को पूरा कैसे करूंगा। और मैं पूरा सुबह से लेकर शाम तक मेहनत करके पैसा कमाता हूं और वो मेरा पूरा पैसा इसी तरह से चला जाएगा और मेरा पूरा परिवार उस वजह से सफ़र होगा। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है दोस्तों। मैक्सिमम केसेज में आदमी यही सोचता है कि मेरे पास तो कुछ बचेगा ही नहीं और फिर मैं किसके लिए काम करूंगा, अगर मेरे पास मेरे माँ बाप के लिए, मेरे भाई बंधुओं के लिए, मेरे खुद के लिए, उनके मेडिकल खर्चों के लिए पैसा नहीं बचेगा। और ऐसा होता भी है दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि maintenance का ऑर्डर इतना ज़्यादा हो जाता है कि आप उसमें परेशान हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है आप उसको चैलेंज करते हैं लेकिन वहाँ पर भी ऑर्डर सेम ही रहता है। अब कोर्ट के दृष्टिकोण से तो वो ठीक है, उन्होंने सारी चीज़ों को एनालाइज करके लगा दिया, लेकिन आपकी व्यक्तिगत जो राय, आपकी व्यक्तिगत जो ओपिनियन होती है उसके हिसाब से वो बहुत ज़्यादा है और उतना maintenance लगने से आपको दिक्कत हो रही है। अब दोस्तों ऐसा जिन भी मामलों में होता है ना, उनमें आपकी कोई ना कोई मिस्टेक रहती है। तो आज की इस वीडियो में मैं उन्हीं मिस्टेक्स पर बात करने वाला हूं जो जनरली आप interim maintenance के केस में करते हैं, जिसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ता है। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं इस प्रकार की वीडियो लेकर के आऊं आप लोगों के लिए उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं। दोस्तों पहली गलती हमारी maintenance के केस में रहती है कि जब हम रिप्लाई बनाते हैं तो वो रिप्लाई हम ठीक से नहीं बनाते।
अब इसमें क्या क्या गलतियां हो सकती हैं, देखिए लड़की की पिटीशन आप कभी भी पढ़ना बहुत लंबी नहीं होगी, छोटे छोटे पैराग्राफ्स में वो अपनी सारी बात कह देती है। जनरली जनरली सौ प्रतिशत मामलों की बात नहीं कर रहा हूं, दस बीस परसेंट में होता है जहां पे पूरी की पूरी सौ पेज की कहानी भी लिखी होती है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं जो जनरल होता है। जनरल क्या होता है, वो अपनी पैराग्राफ्स में कुछ दो चार पेज लिखे होते हैं, लास्ट में लिखा होता है इतना मेंटेनेंस चाहिए, इसकी इतनी अर्निंग है, ओके। लेकिन जब हमारी तरफ से रिप्लाई जाता है तो जनरली, अभी भी मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, सौ परसेंट, एट्टी से नाइन्टी परसेंट की बात कर रहा हूं। जनरली लड़का बहुत लंबी लंबी एक्सप्लेनेशंस देता है अपनी तरफ से, यानी कि लड़की ने कोई इल्जाम लगा दिया कि इसने मुझे मारा पीटा, तो उसकी बहुत लंबी एक्सप्लेनेशन देता है, पूरी कहानी लिखता है उसमें अपने सेटिस्फैक्शन के लिए। कई बार वकील भी मना करता है कि भाई नहीं इतना मत लिखो, लेकिन वो कहता है नहीं आप पूरी बात लिख के चलो। लड़की ने एलिगेशन लगा दिया आप इंपॉर्टेंट हैं, तो वो उसकी पूरी की पूरी डिटेल देता है कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है, जो जो हुआ होता है, जो जो घटनाक्रम रहा होता है। लड़की ने लिख दिया कि मेरा सारा स्त्री धन इसके पास है, तो वो उसकी पूरी एक्सप्लेनेशन देता है। अब उस एक्सप्लेनेशन में होता क्या है, जो लड़की की पिटीशन होती है वो तो होती है चार पांच पेज की, और जो लड़के की पिटीशन होती है वो बनती है बीस पच्चीस पेज की। ऐसा नहीं करना दोस्तों, मेंटेनेंस का केस है, कोई क्रिमिनल केस नहीं है। आप अगर एलिगेशन को डिनाई कर देते हो उतना भी सफिशिएंट है, ये केवल आपके मन की संतुष्टि है। देखिए मैटेरियल फैक्ट जरूर आने चाहिए, लेकिन आपका रिप्लाई वही सही कहा जा सकता है जो टू द पॉइंट हो और शॉर्ट में हो। ये नहीं कि हाँ इतना जरूर है कि भाई लड़की ने तो सीधा सीधा पॉइंट लिखे हैं, अब आपको कोर्ट को सच्चाई बतानी है तो थोड़ा तो आपका बढ़ेगा, यानी अगर उसकी पांच पेज की पिटीशन है हो सकता है आपकी आठ पेज की नौ पेज की हो जाए बस। लेकिन अगर आप उसमें बीस पच्चीस पेज की कहानी लिख देते हैं तो वो केवल आपको नुकसान देगी, क्योंकि जब आपकी जिरह होगी तो जो सामने वाला वकील होगा उसके सामने वो पिटीशन होगी और वो उस पिटीशन से ही आपसे पूछेगा। जितनी ज़्यादा आपकी थ्योरी होगी उतनी ज़्यादा चीज़ें वो आपसे पूछेगा और आप नहीं समझ पाओगे। विश्वास मानिए, आप कितने इंटेलिजेंट हैं, आप कितने ही पढ़े लिखे हैं, बुरा मानने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन वकील का जो अपना क्रॉस एग्जामिनेशन का तरीका होता है उसे आप लोग नहीं समझ पाओगे। वो जो चीज़ आपसे पूछ रहा है आपको लगेगा बस पूछ रहा है इसका आंसर देना है, लेकिन उस चीज़ को वो लिंक कहाँ पे करते हैं, कैसे वो उनके काम आएगी, वो केवल वो वकील साहब ही जानते हैं। तो इसलिए दोस्तों आप जितनी ज़्यादा चीज़ें लिख करके लाओगे ना अपने रिप्लाई में, उतने ज़्यादा आप फंसोगे आगे जा करके और उतनी ज़्यादा चीज़ें आप गलत करोगे और फाइनल मेंटेनेंस के टाइम पे आपको दिक्कत आएगी। तो पहली और मेजर गलती ये होती है कि जो हमारा रिप्लाई होता है हम उसको बहुत ज़्यादा लंबा बना देते हैं, बहुत ज़्यादा अननेसेसरी स्टोरी जिसका मेंटेनेंस के इसमें ज़रूरत नहीं है उसको हम उसके अंदर डाल देते हैं। अगर हम एलिगेशंस को जस्ट डिनाई कर दें और केवल जिस एलिगेशन के एक्सप्लेनेशन की हमें ज़रूरत हो केवल उसी का एक्सप्लेनेशन दें, वो भी शॉर्ट, वो भी बिल्कुल ऐसा कि टू द पॉइंट हो, ये ना हो कि पूरी कहानी हमने शुरू से करके अब तक लिख दी। उस केस में आपकी पिटीशन बहुत लेंदी हो जाती है। भैया किसी के पास इतना टाइम नहीं है इतनी लंबी पिटीशन पढ़ने को, लेकिन अपोजिंग पार्टी का काउंसिल जब आपसे Cross-examination करेगा, आपके रिप्लाई को अपने सामने रखेगा, प्लस उसकी पिटीशन को अपने सामने रखेगा, और इतनी सारी एक्सप्लेनेशन में कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आप मिस्टेक करोगे ही करोगे, और आपको भी पता नहीं चल पाएगा Cross-examination के टाइम पे कि जो मैं बोल रहा हूं इसका आर्ग्यूमेंट्स के टाइम पे कैसे यूज होगा। तो इसलिए दोस्तों आपको पहली ये जो मिस्टेक है इसको अवॉइड करना है। सेकंड मिस्टेक होती है, कई बार आप मेंटेनेंस का नोटिस लेने के बाद हैंकी पैंकी काम करते हो। मीन्स कोई लोन ले लेता है अपने ऊपर लाइबिलिटी बढ़ाने के लिए, कोई प्रॉपर्टी होती है तो उसको अपनी सिस्टर के नाम ट्रांसफर कर देता है, मदर के नाम ट्रांसफर कर देता है, कुछ ऐसा करता है। कोई किसी के पास लग्जरी कार है तो वो उसको कहीं और ट्रांसफर कर देता है। इस तरह के काम आपको बिल्कुल नहीं करने। या तो ये काम आपने पहले कर लिए हो मेंटेनेंस से, जब तक कि आपको मेंटेनेंस की पिटीशन या नोटिस रिसीव नहीं हुआ था, लेकिन एक बार रिसीव हो गया उसके बाद आप ऐसा करते हैं तो जजेस सबको समझते हैं आपने ऐसा क्यों किया। कोर्ट उस चीज़ को बड़े आराम से भांप लेगी कि आपकी इंटेंशन क्या है और आपको उससे कोई भी राहत नहीं मिलने वाली, बल्कि आपकी एक बैड इंटेंशन कोर्ट के सामने आ जाएगी। अगली गलती दोस्तों ये होती है, जनरली जो Interim Maintenance का वक्त आता है उससे पहले आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। तो आर्ग्यूमेंट्स के टाइम पे कई बार तो जो हस्बैंड होते हैं वो अपनी तरफ से वकील साहब को अपीयर ही नहीं करते, कई मामलों में वकील साहब को अपॉइंट ही नहीं करते, खुद ही सोचते हैं हम कर लेंगे। भैया गूगल से YouTube से आप ज्ञान जरूर ले सकते हो, लेकिन किसी की जो प्रोफेशनल क्वालिटीज है ना वो आप नहीं ले सकते, चाहे आप कितना ही उसमें जान लगा लें। क्योंकि एक आदमी जो 10 साल तक 20 साल तक कोर्ट के अंदर घिस चुका है, उसका जो एक्सपीरियंस होगा उसका मुकाबला आप नहीं कर सकते। अब मैं मेडिकल फील्ड से नहीं हूँ, अगर मैं मेडिकल के बारे में चीज़ें जान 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 अपने ही घर पे इलाज करने बैठ जाऊँ तो वो पॉसिबल नहीं है, गलत होंगी चीज़ें। और सबसे बड़ी बात है आपको पता भी नहीं चलेगा कि मैं गलती कहाँ कर रहा हूँ, और लास्ट में जब आपको उसके कॉन्सिक्वेंस भुगतने पड़ेंगे तब आपको दिक्कत आएगी। इसलिए मैं आपको ये कहूँगा कि Interim Maintenance के समय पे आर्ग्यूमेंट जरूर कराएं और किसी वकील साहब से ही कराएं, खुद आर्ग्यूमेंट करने की कोशिश ना करें। बाकी दोस्तों मेरी ओपिनियन है, आप लोगों की हो सकता है इस पर डिफरेंट ओपिनियन हो, लेकिन मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ी मिस्टेक होती है, क्योंकि एक बार जो चीज़ें ऑन रिकॉर्ड आ गई उसके बाद चेंज नहीं होंगी। इंटरिम का एक बार आपके ऊपर ऑर्डर हो गया उसके बाद दोस्तों कम कराना बड़ा मुश्किल है। फिर अगर आप अपील में भी जाते हो तो बमुश्किल Interim Maintenance कम होता है, बढ़ सकता है, बढ़ जाता है, लेकिन कम कराना बहुत मुश्किल होता है। बहुत रेयर केसेज होते हैं जहां पर कम होता है। फिर आपके ऊपर अगर एक बार ऑर्डर हो गया तो आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है, आपको उसका भुगतान करना ही पड़ेगा। अब लड़की ने अगर दो साल पहले पिटीशन डाली है तो दो साल से लेके आज तक का पहले तो एरियर ही लगा लें कितना हुआ। अगर आपके ऊपर एक अनरीजनेबल अमाउंट लगा दी जाती है आपके अकॉर्डिंग, तो उस अमाउंट के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे 24 महीने की कैलकुलेशन तो कितना बैठ जाएगा, वो सब आपको एक साथ देना है, फिर मंथली भी देना है। तो इसलिए बेहतर है कि उससे पहले जो जो चीज़ें आप ठीक कर सकते हैं उनको कर लीजिए और तभी आगे बढ़िए। और अगली गलती दोस्तों ये होती है कि जब हम अपना एफिडेविट फाइल करते हैं तो उस एफिडेविट के अंदर भी ना हम बहुत सारी चीज़ों को छोड़ देते हैं। आजकल क्या है देखो, बहुत सिंपल कर रखा है लोगों ने, वो क्या करते हैं नेट पे जाकर के फॉर्मेट निकाल लेते हैं एफिडेविट का, उस पर टिक मार्क करते हैं, क्रॉस लगाते हैं और जाके कोर्ट में सबमिट कर देते हैं। नहीं भाई, अगर आप इस एफिडेविट को ध्यान से देखें तो इसमें प्रॉपर कॉलम है जहाँ पे आप सारी चीज़ें बता सकते हैं, लेकिन हम बताते नहीं, बहुत शॉर्ट में बताते हैं, कहने का मतलब ऐसे नहीं।
अगर आप दिखा रहे हैं आपके ऊपर इतने डिपेंडेंट है तो आप बताइए कि उनकी एज वगैरह कितनी है, सारी डिटेल्स उनकी खोलिए, प्लस उनके जो मेडिकल चल रहे हो, ट्रीटमेंट चल रहे हो, वो सारा आप लिखिए उसमें कि इनका ये ये ट्रीटमेंट चल रहा है, इसी अस्पताल में चल रहा है, ऐसे चल रहा है, मतलब उसको प्रॉपर ड्राफ्ट कीजिए, ना कि एक फॉर्मेट आप प्रिंट आउट निकाल करके उस पर चलिए। तो मेरे हिसाब से खुद से आपको एफिडेविट ड्राफ्ट करना चाहिए। उसमें जो भी पॉइंट, जो भी सूचनाएं आपसे मांगी गई है, वो सूचनाएं बिल्कुल विस्तार से आपको उस एफिडेविट में फिल करनी है और उसके बाद ही आपको अपना एफिडेविट सबमिट करना है। और एफिडेविट सबमिट करते हुए उसे रीचेक जरूर कर लें, क्योंकि अगर एफिडेविट में गलत इंफॉर्मेशन जाती है तो सामने वाली पार्टी उस पर ऑब्जेक्शन करके आप पर कार्रवाई भी करवा सकती है। और दोस्तों इंटरिम का जो आर्ग्यूमेंट हो उसमें सारी चीज़ें कवर अप हो। कहने का मतलब आपकी प्रॉपर आर्थिक स्थिति, आपकी अगर सैलरी इतनी है तो उसमें से कितने आपके खर्चे हैं, उसमें कितने आप पे डिपेंडेंट हैं, उन डिपेंडेंट्स के क्या क्या खर्चे हैं, उनके क्या क्या मेडिकल एक्सपेंसेज हैं, आपके खुद के मेडिकल एक्सपेंसेज है तो वो भी बताइए, आपके ट्रैवलिंग एक्सपेंसेज है घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, तो वो भी बताइए। कहने का मतलब जो भी आपके एक्सपेंसेज हैं, जो भी आपकी स्थिति है, वो सारी आपको इंटरिम आर्ग्यूमेंट्स के टाइम पे बतानी है। इसके साथ साथ एक और चीज़ ध्यान रखिए, यदि आपकी वाइफ एडल्ट्री में है और उसके आपके पास प्रूफ है तो दोस्तों इंटरिम पर जाने से पहले आप कोर्ट में 125(4 की एक पिटीशन मूव करिए विद एफिडेविट, क्योंकि जब इंटरिम पे आर्ग्यूमेंट होंगे तो वो 125(4 की जो एप्लीकेशन आपकी है वो ऑन रिकॉर्ड रहेगी। 125(4 दोस्तों ये कहता है कि अगर आपकी वाइफ एडल्ट्री में है तो उसको मेंटेनेंस नहीं दिया जाएगा। हम गलती क्या करते हैं, पहले हम इंटरिम मेंटेनेंस पे बहस कर लेते हैं, बाद में फिर हम उस चीज़ को लेके आते हैं, तो उसका आपको फायदा नहीं मिलेगा। यदि ऐसा है तो आपने 125(4 की एप्लीकेशन दे दी, जब आपका इंटरिम हुआ तो आप कह सकते हैं अपने आर्ग्यूमेंट में कि सर मैंने 125(4 की एक एप्लीकेशन मूव करी है, फाइल पे लगी हुई है। तो दोस्तों आप इंटरिम आर्ग्यूमेंट्स के टाइम पे इस फैक्टर को भी उठा सकते हो। यदि कुछ मामलों में ऐसा होता है जब वाइफ पहले से शादीशुदा थी, अब आपको पता चला। कुछ मामलों में ऐसा होता है कि आपके साथ मैरिड होने के बाद उसने कहीं और शादी कर ली है, आपको अब पता चला, यानी बाइगेमी वाला मैटर है, तो इस चीज को भी आप लेकर के आएंगे अपने इंटरिम आर्ग्यूमेंट्स में बहुत ही स्ट्रांगली, तो आपको फायदा मिलेगा और हो सकता है आपका मेंटेनेंस ही कैंसिल हो जाए अगर कोर्ट आपसे कन्विंस हो जाती है तो। तो दोस्तों ये बहुत सारी चीजें हैं, हम इनको ध्यान में नहीं रखते। ऐसे मैटर्स होते हैं लेकिन हम इंटरिम पे ना लाके उसे बाद में लाते हैं, कई बार तो इंटरिम पे आर्ग्यूमेंट ही नहीं करते। तो फिर दोस्तों ऐसे में क्या होगा, ऐसे में तो आपको नुकसान उठाना ही पड़ेगा। तो मैंने पहले भी कहा है, अब भी कह रहा हूं कि भाई जो भी गलत फैसले होते हैं उसमें कहीं ना कहीं हमारा हाथ जरूर होता है, कहीं ना कहीं हमारी कोई ना कोई कमजोरी जरूर होती है जिसकी वजह से ऐसा हो जाता है। हम स्ट्रांगली अगर कोर्ट में अपने आप को रखते हैं तो फिर कोर्ट सारी चीज़ों को ध्यान रखता है और सब चीज़ों को ध्यान में रखकर ही फैसला करता है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की इस वीडियो में आपके लिए जानकारी। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.